Hello friends, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे हम लोग आज के शो में India से आई हुई एक बहुत बड़ी खबर के बारे में। और अभी से मुश्किल से एक घंटे पहले मैंने एक और वीडियो बनाई थी और वो भी फ्रेंड्स थी आपको India से आई हुई एक crypto News के बारे में, जिससे अगर आपने नहीं देखा तो ज़रूर से देख लो। और फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको इस न्यूज़ को कंप्लीट डिटेल्स में समझाने वाला हूं, तो वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो सपोर्ट करना सब्सक्राइब करते हुए अगर आपको वीडियो और मेरा चैनल विजिट कर लेना, सब कुछ अगर आपके जैसा लगे, आपको इस तरह का कंटेंट पसंद हो तो। चलो फ्रेंड्स, तो बात करें तो इस वाले हेडिंग को अगर देखा जाए तो यहाँ पे है कि crypto currency is like ponzi scheme, banning it is most sensible option, RBI DY governor. तो फ्रेंड्स यहाँ पे RBI डीवाई गवर्नर मतलब हो गया कि deputy governor. तो चलो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि यहाँ पे इन्होंने बोला कि जो crypto करेंसी है ये ponzi sceme के जैसा है और इसको पूरी मतलब इनको इनका बोलना है कि इसको बैन करना जो है ना ये सबसे बेटर ऑप्शन ये मानते हैं, सबसे सही ऑप्शन ये मानते हैं कि इसको बैन करना ही सही रहेगा। तो फ्रेंड्स इस हेडिंग में आपको सब कुछ समझ में आया होगा सिवाय इस ponzi sceme के। तो फ्रेंड्स इस ponzi sceme को समझना भी बहुत ज़रूरी है, बिकॉज अगर आप इस ponzi sceme के बारे में नहीं जानते हो या आपको पता ही नहीं कि ponzi sceme क्या होती है, जैसा कि मुझे पता है मैक्सिमम लोगों को नहीं पता होगा क्योंकि ये सब टर्म हम लोग को देखने को आए दिन मिलता ही नहीं है, तो पता कैसे होगा कि ponzi sceme क्या है। तो अगर आपको ये टर्म यहाँ पे देखने को मिल रही है तो अब दिमाग में घंटी जरूर बज रही होगी कि भाई ponzi sceme होता क्या है, कि क्रिप्टो करेंसी को इन्होंने बोल दिया कि क्रिप्टो करेंसी जो है वो ponzi sceme जैसा है। तो वो पता हम लोग करेंगे इसी वीडियो में, मैं आपको बताऊंगा, सिर्फ कुछ नहीं करना है आपको, इस ये वीडियो जो है स्किप मत कीजिएगा, इस वीडियो में बने रहिए, बहुत जल्दी ponzi sceme भी क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले इस स्टेटमेंट को पूरी अच्छे से देखते हैं कि इन्होंने बस यही बातें कही या कुछ और भी कही हैं। उसके बाद से हम लोग इस ponzi sceme को देखना शुरू करेंगे कि ponzi sceme है क्या, इसका मतलब क्या होता है, इस स्कीम में कैसा क्या कुछ है, सब कुछ। तो चलो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इन्होंने बोला है कि क्रिप्टो करेंसी जो है ना इसके पास अंडरलाइंग कैश वैल्यू नहीं है, मतलब cash flow sorry cash flow नहीं है। साथ ही साथ इन्होंने बोला कि इसके पास इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं है और ये ponzi sceme के जैसे है, और या तो ponzi sceme से भी इसे वर्स बता रहे हैं। एक तो यहाँ पे ये बोला इन्होंने कि ponzi sceme के जैसा है, फिर यहाँ पे अगले ही लाइन में इन्होंने ये भी बोल रहा बोला है कि ये ponzi sceme से भी बुरा हो सकता है, उससे भी ख़राब हो सकता है। कौन? तो ये जो है आपको टी रविशंकर जो कि RBI के deputy governor है, इन्होंने बोला कि। तो थोड़ा फ्रेंड्स अब नीचे आते हैं, तो अब यहाँ पे फिर से जो डिटेल्स है वो देखने को मिलेगी। तो जैसा कि मंडे को इन्होंने कहा कल के दिन कि क्रिप्टो करेंसी जो है ponzi sceme जैसा है या फिर उससे भी बुरा है, और यहाँ पे इन्होंने बोला कि banning this this is the most sensible option for India. India के लिए क्रिप्टो करेंसी को बैन करना ही सबसे ज़्यादा अच्छा ऑप्शन होगा।
उसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे बोला there are a strong reasons to keep cryptocurrencies away from the formal financial system, he said. और ये बोल रहे हैं कि इसके लिए मतलब क्रिप्टो करेंसी को इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम से दूर रखने का बहुत ही बड़ा स्ट्रॉन्ग रीजंस है। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे आते हैं, अगर और कुछ मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो अब हम लोग चलेंगे सीधे ponzi sceme को पहले समझना ज़्यादा ज़रूरी है कि भाई ponzi sceme है क्या। तो फ्रेंड यहाँ पे इन्होंने बोला treat crypto currencies with caution, इन्होंने यहाँ बोला कि क्रिप्टो करेंसी को अच्छे से यहाँ पे देखना होगा और बहुत सारी बातें और भी कही है, बट जो मेन पते की बात थी वो मैंने आपको पहले ही ऊपर में बता दी है। तो चलो फ्रेंड्स अब एक बार फिर से थोड़ा सा देख लेते हैं, कुछ इसमें पते की बात नहीं मिलती है तो ठीक है, नहीं तो हम लोग जो ponzi sceme के बारे में जैसे हर जगह आपको ponzi sceme ponzi sceme देखने को मिल रहा है उसे हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। तो चलो फ्रेंड्स, और यहाँ पे कुछ खास नहीं है, बस यही मेन बात थी कि इन्होंने इसको इसको ponzi sceme के जैसा और ponzi sceme से भी बुरा बोला है और ये चाहते हैं कि क्रिप्टो जो है अगर India में बैन किया जाए तो ये सबसे बेटर ऑप्शन ये मानते हैं। तो अब पहुँचते हैं हम लोग ponzi sceme के बारे में जानकारी इकट्ठा करने के लिए। तो फ्रेंड्स हम लोग आ चुके हैं आपको विकीपीडिया में, क्योंकि आपको पता है कि अगर कुछ भी आपको नहीं पता तो सबसे बेटर प्लेस है गूगल। गूगल पे जाओ, उस टर्म के बारे में सर्च करो और बहुत सारे ऐसे टर्म हैं जो कि आपको विकीपीडिया पे मिलते हैं। और विकीपीडिया का मतलब होता है कि उसी चीज़ को उसका पूरे विस्तार से विवरण जो है वहाँ पे दिया गया रहता है, एक एक चीज़। तो चलो फ्रेंड्स अब यहाँ पे आपको पता चल जाएगी ponzi sceme जो है वो क्या है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बोला जा रहा है कि ponzi sceme जो है ये धोखाधड़ी का एक रूप है जो निवेशकों को आकर्षित करती है और हाल के निवेशक, मतलब हाल के निवेशक मतलब जो रिसेंट इन्वेस्टर हैं उनके धन के साथ पहले के निवेशकों को लाभ का भुगतान कराती है। मतलब जो रिसेंट निवेशक हैं उनके जो फंडिंग होती है, जो उनके पैसा होता है, और जो पुराने इन्वेस्टर होते हैं उनको बेनिफिट होती है किन से, तो रिसेंट इन्वेस्टर से। साथ ही साथ यहाँ पे और भी कुछ बातें कही गई है जो कि मैं पढ़ते चलता हूँ, आप समझने की थोड़ा कोशिश कीजिएगा। यहाँ पे यह योजना पीड़ितों को यह विश्वास दिलाती है कि लाभ वैध व्यावसायिक गतिविधि जैसे उत्पाद की बिक्री या सफल निवेश से आ रहा है और वे इस बात से अनजान रहते हैं कि अन्य निवेशक धन के स्रोत हैं। तो फ्रेंड्स मोटा मोटी सा बात यहाँ पे यही है कि ये धोखाधड़ी का एक तरह का फॉर्म है, जो स्कीम है। और यहाँ पे जैसा कि है कि क्रिप्टो है जैसे कि कैसे अट्रैक्ट कर रहा है लोगों को, और यहाँ पे जैसे कैसे रिसेंट जो इन्वेस्टर आ रहे हैं, जो नए नए इन्वेस्टर आ रहे हैं वो तो ज़्यादा बेनिफिट नहीं बना पा रहे हैं। ये तो आप भी मानोगे कि हाँ ये तो चलो सही है, क्योंकि मार्केट का स्थिति अभी जब तक वो भांप पाए, जब तक वो अनुमान लगा पाए, तब तक तीन महीने चार सॉरी तीन महीने चार महीने छः मंथ बीत जाते हैं और तब तक वो ट्रैप हो गए रहते हैं, बहुत सारी गलतियां हो गई रहती है उनसे, और वो कहते हैं कि चलो अब आगे से मैं इन गलतियों को ध्यान रखूंगा, बस एक बार मेरा जो फंड है वो रिलीज हो जाए, एक बार मेरा यहाँ पैसा फंसा है वो निकल जाए, इस बार मैंने इतना लॉस ले लिया, अब मैं नहीं लूँगा। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ है, मैं यहाँ पे किसी के अगेंस्ट नहीं हूँ। मैं तो आपको पता है क्रिप्टो इन्फ्लुएंसर आप बोल सकते हो या क्रिप्टो इन्फॉर्मर बोल सकते हो। मैं खुद क्रिप्टो के हर एक न्यूज़ को आप तक पहुँचाता हूँ और मैं खुद एक क्रिप्टो इन्वेस्टर हूँ। ऐसा नहीं कि मेरा सिर्फ YouTube Channel है, मैं क्रिप्टो में भी इन्वेस्ट करता हूँ, शेयर मार्केट में भी इन्वेस्ट करता हूँ, मैं खुद एक इन्वेस्टर हूँ। तो चलो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे जो बातें थी, अब इसको और क्लियर करने के लिए बात क्या है ना कि यहाँ पे अगर आप इसको पूरी डिटेल्स में एक एक चीज़ पढ़ने जाओगे तो मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि आपको समझ में नहीं आएगी, समझ में आएगी, बट सेंस समझना ज़्यादा जरूरी है ना। आपको साइंटिस्ट थोड़ी ना बनना है कि ब्लैक होल के बारे में पूरा जानकारी लेकर बैठ जाओगे, उसके बारे में पाँच पाँच बुक पढ़ोगे। आपको बस ब्लैक होल क्या होता है, दो लाइन का डिफिनीशन पता हो, बस डेट सेट काफ़ी है। तो उसी तरह से जब ponzi sceme एक टर्म देखने को मिली है तो इसके बारे में मैंने लगभग जो बातें कर दी ऊपर में, जैसे अभी तक मैंने इस पेज को अभी तक बनाए रखा है ताकि आप पढ़ सकते हो इतने देर में। अब चलते हैं हम लोग, कुछ पिक्चर है मेरे पास जो कि ponzi sceme और जो अभी करेंसी है जो कि रनिंग पीरियड में India की करेंसी बोल लो या किसी अदर गवर्नमेंट की करेंसी बोल लो, अदर कंट्री की करेंसी बोल लो, उनके बीच की कंपैरिजन थोड़ी सी दिखाई गई है। साथ ही साथ ये ponzi sceme के जो इन्वेस्टर हैं जिनके द्वारा ये आया है, उनका भी मैं पिक्चर जैसा कि थंबनेल में लगाया हुआ था आपको दिखाता हूँ। तो अब बात करते हैं आगे। चलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये जो पिक्चर आपको दिखा रहा हूँ मैं, आप यहाँ पे अगर पढ़ो तो यहाँ पे है एक a mug shot of Ponzi scheme inventor Charles Ponzi in 1920। तो फ्रेंड्स देख सकते हो जो ये ponzi sceme है ये बहुत पुराना टर्म है जो कि इस तरह के धोखाधड़ी या इस तरह का जो एक तरह का ट्रैप टाइप है इसको इंडिकेट किया जाता है। और इसके जो इन्वेंटर है वो है चार्ल्स पोंजी, जो कि 1920 आप यहाँ पे टाइमिंग वगैरह देख सकते हो, उस टाइम लगभग ये इन्वेंट की गई थी। और ये जो सॉरी फ्रेंड्स, ये जो ऊपर में आपको देखने को पिक्चर मिली ये वही शख्स हैं जिन्होंने ponzi sceme को इन्वेंट किया था। तो चलो फ्रेंड्स, अब तो यहाँ पे बात होगी कि ponzi sceme क्या है वो आप समझ गए, ponzi sceme के इन्वेस्टर समझ गए, ponzi sceme इन्वेंट कब हुआ ये समझ गए। अब ponzi sceme पे अभी ट्रेंडिंग जो पिक्चर्स हैं, जो ट्रेंडिंग छोटे मोटे जो ट्वीट्स हैं, उनको उन पर हम लोग बात करते हैं। और ponzi sceme ये टर्म अचानक से इंडियन डिप्टी RBI के जो deputy governor उनके द्वारा ये यूज किया गया है। और वो बस दो लाइन जो पूरी न्यूज़ थी उसमें दो लाइन ही थी मेन, कि ponzi sceme है, क्रिप्टो करेंसी जो है वो एक ponzi sceme जैसा है या फिर उससे भी बुरा है, इंडियन गवर्नमेंट को इसको बैन करना चाहिए और ये एक सबसे अच्छा ऑप्शन है। बस वो न्यूज़ खत्म, ponzi sceme के बारे में यहाँ पे जान गए। अब चलते हैं जो ट्वीट्स के कुछ पिक्चर्स हैं उसे देखते हैं। तो फ्रेंड्स इस पिक्चर की अगर बात करें तो यहाँ पे आप थोड़ा सा देखो और यहाँ पे कंपेयर किया गया है कि मान लो ये ट्वेंटी डॉलर है और 1998 में पूरा का पूरा ट्रॉली जो है आपके मान लो सामान से भर जाता था, जो भी आप लोग मॉल वगैरह जाते हो। 2005 में दिखाया गया कि थोड़ा सा बढ़ रहा है, ऊपर में प्राइस सेम है फ्रेंड्स, यहाँ से यहाँ तक पूरा का पूरा आप देख लो बीस डॉलर ही है।
2014 में फ्रेंड्स इतना, और यहाँ पे दिखाया गया है कि 2021 में खाली का खाली रह गया। मतलब अगर 20 डॉलर आप लेकर ट्रॉली जाते हो तो कुछ भी आपको भरने लायक नहीं मिलेगा, क्योंकि महंगाई आपको पता है कैसे हो गया कि हम लोग के पास आज से एक, आज से अगर तुम 50 साल पहले चले जाओ तो जो 100 रुपया था उसका क्या कीमत था और अभी 100 रुपये का क्या कीमत है। अगर आप 100 रुपया अपने फ्रेंड्स के साथ पार्टी के लिए यूज करो ना तो वो भी कम पड़ जाता है। अभी के टाइम में मिनिमम 500 रुपये तो लग ही जाता है दोस्तों के साथ पार्टी करने में। तो चलो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे देखो बीटीसी के बारे में क्या किया गया। यहाँ पे सॉरी वन बीटीसी सभी जगह है और नीचे में फ्रेंड्स है टाइमिंग कि 2012 में ये बीटीसी एक अगर था आपके पास तो ट्रॉली में थोड़ा बहुत सामान आता। 2013 में फ्रेंड्स इतना आता। 2014 में ट्रॉली तो भरी गई, साथ ही साथ एक्स्ट्रा सामान नीचे रखना पड़ रहा है। और यहाँ पे एक ही बार अब 2014 से एक ही बार 2021 में लाया गया कि 2021 में जो वन बीटीसी का वैल्यू है ना, उससे आप ट्रॉली तो छोड़ो, एक अच्छा खासा मस्त वाला मॉडल का कार ले सकते हो। तो ये ट्वीट पर शेयर किया गया था, मतलब ट्विटर पे सॉरी ये ट्वीट की गई थी और वहाँ पे लिखा गया था कि अब आप बताओ कि ponzi sceme क्या है, crypto करेंसी ponzi sceme है या फिर हम लोगों का जो करंट टाइम पर जो करेंसी चल रही है वो ponzi sceme है। तो इस तरह से ट्वीट किया गया था। मैं किसी के अगेंस्ट नहीं हूँ, मैं पहले भी बोला था, मैं अभी भी बोल रहा हूँ कि मैं सिर्फ इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ। जो भी करंट टाइम पर मार्केट में जो हलचल चलती है मैं उन सभी के बारे में अच्छे से छानबीन करके आप तक उसी न्यूज़ को एक्सप्लेन करके अच्छे से बारीकी से समझाने का काम करता हूँ। तो चलो फ्रेंड्स, एक दो पिक्चर और है, फटाफट देखते हैं, उसके बाद से वीडियो फिनिश। और ज़रूर लाइक आए तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलो फ्रेंड्स, बाकी का पिक्चर देखते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वाली पिक्चर की अगर बात करें तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे बोला गया कि 1960 में बोला गया था ऐसा कि 10 साल में जो तेल है ना वो ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद 1970 में बोला गया कि आइस एज जो है 10 साल में ऐसा ऐसा होने वाला है। फिर वहाँ पे बोला गया कि एसिड रेन जो है वो सारे जो फसल है उसको बर्बाद कर देंगे आने वाले 10 साल में। 1990 में बोला गया कि जो ओजोन लेयर है ना वो आने वाले 10 साल में जो है मतलब सारा चीज़ तबाह कर देगा, बर्बाद कर देगा। फिर 2000 में बोला गया ice caps will be gone in 10 years, ऐसे करके बोला गया कि 10 साल में ये चला जाएगा। उसके बाद से यहाँ पे दिखाया गया कि कुछ भी नहीं हुआ, मतलब जितनी सारी बातें बोली गई थी ना कि 10 साल में ये हो जाएगा, 10 साल में वो हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं हुआ सिवाय एक चीज़ के कि मोर टैक्सेज। यहाँ पे बोला गया कि कुछ भी हुआ नहीं, but all resulted in more taxes, कुछ नहीं हुआ टैक्स बढ़ गया, कुछ नहीं हुआ टैक्स बढ़ गया। तो चलो फ्रेंड्स, अब एक और पिक्चर देखते हैं। और ये जो पिक्चर है फ्रेंड्स, ये है आपको वाशिंगटन डीसी से, और ये एक न्यूज़ आर्टिकल की पिक्चर है जो कि मुझे मिल गई तो मैं आपके साथ यहाँ पे साझा कर रहा हूँ। यहाँ पे फ्रेंड्स है देख लो, नोटिस है, और यहाँ पे deduction from pay start January one. तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जो भी आपके इनकम है ना उससे डिडक्शन की बात कही जा रही है। तो यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि बिगिनिंग जनवरी वन नाइनटीन थर्टी सेवन का ये जो आर्टिकल है, यहाँ पे बोला जा रहा है your employer will be compelled by law to deduct a certain amount from your wages every pay day. यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो भी आपके जो एम्प्लॉयर हैं, जो भी आप एम्प्लॉय वगैरह हैं, उनके जो एवरी डे मतलब जो वेजेज होते हैं ना, जो रोज़ाना रोज़मर्रा की कमाई होती है, उसमें से एक सर्टेन अमाउंट जो है, है डिडक्ट किया जाएगा। और यहाँ पे दिखाया जा रहा है लॉ टू डिडक्ट। तो चलो फ्रेंड्स अब यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आते हैं। तो यहाँ पे है कि this is in compliance with the term of the social security act, और ये सोशल सिक्योरिटी एक्ट करके कुछ है जिसके अकॉर्डिंग आता है। और यहाँ पे स्पॉन्सर्ड एंड साइंड बाई है किसके द्वारा, तो उस टाइम के जो प्रेसिडेंट थे, जो रनिंग गवर्नमेंट थी वहाँ के। और यहाँ पे टाइम वगैरह देख लो, अगस्त फोर्टीन नाइनटीन थर्टी फाइव को ये साइन वगैरह कर दिया गया था कैसा होगा। तो डिडक्शन जो बिगिन हुई थी जो पर डे वेजेस से, वो थी वन परसेंट, और वो इंक्रीज हो गई थी कहाँ तक, तो थ्री परसेंट तक। थोड़ा सा और नीचे आते हैं, फिर यहाँ पे है लिखा हुआ कि there is no guarantee that the fund that collected with will ever be return to you. और यहाँ पे फ्रेंड्स बोला गया है ना कि जो भी फंड कलेक्ट किया जा रहा है, मतलब जो आपके हर दिन के कमाई से काटे जा रहे हैं, कोई भी गारंटी नहीं है कि वो आपको वापस किया जाएगा। What happens to the money is up to each Congress. और यहाँ पे बोला जा रहा है कि क्या होता है उस पैसा के साथ, वो ईच कांग्रेस, प्रत्येक कांग्रेस पे डिपेंड करता है। फिर वहाँ पे है कि no benefits of any kind before nineteen forty two, उन्नीस सौ बयालीस तक कोई भी बेनिफिट नहीं था। और this is not a voluntary plan. तो फ्रेंड्स इसी तरह से ये बात थी, मतलब मिल गई थी आर्टिकल, मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना चाहिए था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे यही था कि ये गवर्नमेंट कह रहे हैं कि ponzi sceme है, क्या है क्या नहीं है, जिसका जो मर्जी अपना अपना ओपिनियन होता है फ्रेंड्स, अपनी अपनी राय विचार होती है। तो क्या आपको क्या लगता है, आप अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताना। साथ ही साथ लास्ट टाइम फिर से रिक्वेस्ट, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, बहुत टाइम टेकन होता है, एक एक न्यूज़ को समझना, एक एक चीज़ कलेक्ट करना और सबको एक वीडियो में संजो के अच्छे से आपके सामने प्रेजेंट करना, वो भी बिना गलती के, कोशिश करना कि कुछ गलती भी ना हो जाए। तो चलो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद हो प्लीज़ लाइक कर दो, चैनल अपने सपोर्ट करो, सब्सक्राइब करके मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।